पार्लरमेंट में दो घंटे चाहे दो घंटे तेरा मिनट दो घंटे तेरा मिनट भाशन किया उसमें अंत में दो मिनट उन्होंने मनिपूर के बाद की मनिपूर में महीनों से आग लगी हुई है लोग मारे जा रहे हैं बलतकार हो रहा है बच्चों को मारा जा रहा है और अगर आपने देखा होगा कल तो प्रदान मंत्री हस हस के बोल रहे थे मुस्कुरा रहे थे जोक्स क्रैक कर रहे थे हस रहे थे यह उनको शोभा नहीं देता है हिंदुस्तान का प्रदान मंत्री अगर इस देश में हिंसा हो रही है दर्द हो रहा है हिंदुस्तान के प्रदान मंत्री को दो घंटे मजाक नहीं उड़ाना चाहिए विशे कॉंग्रेस नहीं था विशे मैं नहीं था विशे मनिपूर है मनिपूर में क्या हो रहा है और उसको एक दम क्यों नहीं रोका जा रहा है यह विशे है मैं आपको अपना experience देता हूँ जो मैंने शाहिद अभी तक बोला नहीं शाहिद पहले बोल देना था मैं अब तकरीबन उननिस साल से राजनेती में हूँ और मैं हर स्टेट में गया हूँ बाड आए तुफान आए सुनामी आई थी हिंसा होती है हम जाते हैं उननिस साल के experience में जो मैंने मनिपूर में देखा और सुना वो मैंने कभी पहले नहीं सुना था मैंने पार्लमेंट में बोला कि प्रधान मंत्री जी ने अमिट शाह जी ने भारत माता की हतिया की है मनिपूर में भारत को खतम कर दिया है मैंने ऐसे नहीं बोला था ये खोकले शब नहीं है मैं आपको समझाता हूँ मैंने ये बात बोली कियो जब हम मनिपूर पहुँचे हम लैंड किये हमें मनिपूर में दोरा करना था जब हम मेते एरिया में गए हमें साफ कहा गया था कि अगर आपकी सेक्यूरिटी डीटेल में कोई भी कुकी होगा उसको आप यहां मत लाइए क्योंकि हम उसको मार देंगे और जब हम कुकी के एरिया में गए हमें कहा गया अगर कोई मेते आपकी सेक्यूरिटी डीटेल में होगा उसको आप मत लाइए उसको हम गोली मार देंगे हम जब गए हमें मेते इसको परे करना पड़ा हमें कुकी इसको परे करना पड़ा मतलब एक स्टेट नहीं है आज दो स्टेट है स्टेट की हत्या कर दी गई है और उसको चीर दिया गया है इसलिए मैंने बोला हिंदुस्तान की हत्या मनिपुर में बीजेपी ने कर दी है और जब मैंने कल प्रधानमंत्री को देखा हसते हुए, मजाक उड़ाते हुए मैं समझ नहीं पा रहा था कि हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री इस प्रकार से कैसे बोल सकता है प्रधानमंत्री को ये पता नहीं लग रहा है कि हमारे देश में क्या हो रहा है छोड़िये, नहीं जाना चाहते हैं उसके भी कारण है, शायद मैं बता नहीं सकता हूँ आपको, उसके कारण है, मगर अगर जा नहीं सकते हैं, तो मनिपूर के बारे में बोले तो, हिंदुस्तान की आर्मी, आप सब जानते हो सेना को आप जानते हो, जो मनिपूर में हो रहा है, हिंदुस्तान की सेना उसको दो तो दिन में रोक सकती है। तीन दिन नी लगेंगे अगर हिंदुस्तान की आर्मी को कहा गया कि यह तमाशा बंद करो दो दिन में यह तमाशा ड्रामा बंद हो जाएगा। प्रधान मन्तरी मनिपूड को जलाना चाते हैं आग भुजाना नहीं चाते हैं। यह है सच्चाई। घभ अने सवाल कोचेंगा, इब आप अवने सवाल, आप अब अपने सवाल पूछेंगा, आप आप मे 先生, है? I watched the Prime Minister of India yesterday, speaking for two hours, acknowledging, joking, लगवने नारेज一个 पारिमें, the Prime Minister would say one line and the entire BJP would shout लिपके लिग्यार्षा वे लग्यार्व स्थ Crashी लिए लुगा लगे त। सेंस्की एष लगारेंस सेंस्ट लिए लिए स्टेछ इंपूर लाज़िए लाजर्वा लगे लेट्ट कामेंस लींडेए लुगाथ विल्क्सी करदें, बबाब राहुल गांदी, बाब बाथ गांदी, बाब प्रप्रस्पर्टी, बाब अबब एंडिया, बाल अबदाएंदी है इस थे हैं इसकत परना श्यूंदी हैं, इस हेज रखेशशन हैं, बार फिर में बेड़ करदें बार्ट्पेक्ट तुिले व्य in Manipur. It's very interesting. For the first time, the words Bharath-Mata have been expunged from the parliament. It's an insult to those words. Whatever I said, that is wrong. I have said Bharath-Mata, which is an idea, which is the idea of India, where everybody lives peacefully, harmoniously, with affection, has been killed in Manipur. It's a fact. So, the word itself now cannot be spoken by the people of India. We cannot say Bharat Mata in Parliament. I want to tell you about my own personal experience of Manipur. I have spoken to you about, I have spoken in Parliament about the women I met, the pain I heard. But I want to tell you why I said India has been murdered in Manipur. And I said it because Manipur no longer exists as a state. A state requires control, a state requires authority, that has disappeared in Manipur. It does not exist. And I saw this with my own eyes. When we went to Manipur, when we went to the Metai area, we were categorically told that that please ensure we want you to come, we love you, but please ensure that if there are any cookies in your security detail, they do not come into our area or we will shoot them. When I went into the cookie area, we were told the same thing. We love you, we want you to come, but please make sure if there are any Metais in your security detail, we will shoot them. Do not bring them here. Before going to the Metai area, we had to remove all cookies from our security detail. Before going to the cookie area, we had to remove all Metais from our security detail. When we went there, the security forces, central security forces told us we have never seen anything like this. We were told it is completely outside our control. Okay? That is why I said Manipur has been murdered by the BJP and the idea of India has been murdered by the BJP in Manipur. I was not speaking metaphorically. I was speaking literally. Now, the Indian army, it will take the Indian army two days to put an end to the nonsense that is going on in Manipur. The Prime Minister refuses to stop the fire. He wants Manipur to burn. He allows Manipur to burn. Because if he did want it to stop, there are tools in the hands of the Indian government that can stop it immediately. I know, I have full faith in our army. I know, and every Indian citizen knows that if the Indian army is told, please put an end to this, it will stop immediately. There are reasons for the PM not being able to go to Manipur. I am aware of those reasons. I don't want to say them publicly. But there are clear reasons as to why the Prime Minister is not going there. That is why we wanted the Prime Minister to speak in Parliament. That is why we wanted Manipur to be on the agenda in Parliament. And what did the Prime Minister do? He ridiculed the state. He ridiculed the women of the state. He laughed at the women of the state. That's the truth. Now, please ask your question. Sanjeev, Mike, can I ask? Finally, I just want to say one thing again in English. See, the Prime Minister, when he becomes Prime Minister, he ceases to be a politician. He becomes the representative of the voice of this country. His political, the politics should be put aside. And the Prime Minister should speak not as a petty politician, as the leader of a political party. But the Prime Minister should speak with the weight of the Indian people behind him. And it's tragic to watch Mr. Narendra Modi. It's sad. Because the Prime Minister does not understand what he actually is. He is our representative. He is my representative. He is all our representative. And watching the Prime Minister spend two hours talking about the Congress, talking about the opposition, you know, making ridiculous remarks about the name, this really does not do justice to an Indian Prime Minister. I've seen Prime Ministers from the Congress Party. I've seen Prime Ministers from the BJP. I've seen Mr. Vajpayee. I've seen Mr. Dev Gowda. None of them have ever done this. This is, there's a, there's a complete misunderstanding in the mind of Narendra Modi about what the Prime Minister of India is. Rahul Ji, you wanted the Prime Minister to speak in Parliament. And now that he's spoken, and you've said that, you know, he wants Manipur to continue to burn. So what is the Congress Party's next step to retrieve Manipur and save it? I, the only conclusion I can draw, because the Prime Minister has tools in his hand that can stamp out the fire in Manipur, certainly within three or four days. But for some reason he's refusing to use those tools. Right? The Prime Minister could at least go to Manipur. Talk to the communities. And say, I'm your Prime Minister. Let's start talking. It will be taken seriously. So, I don't see any intention. Raul Ji, Raul Ji, Raul Ji, Raul Ji, Raul Ji, Raul Ji, this is the Prime Minister of the Prime Minister of the Prime Minister. In his language, he has been looking for this in 2018. In 2023, they have brought the peace in 2023. And in 2023, they will also be giving the peace in 2023. So, in one way, he has said clearly, that I am, our government is becoming the next time, a political thing too. They said that you have spoken about the whole language. You are saying that the political language was too much, मनिपूर पर माप बहुत कम थी इसको कैसे देखते निए भाशन के लिए निए भाशन ही लिए अहइच्ट यह है अoffs nuclear मोडीजी के बारे में था वह इंतिरा अपने राजनेते अपनी अपनी कि वह आपको दे रहे थे सवाल यह नहीं है कि नरेंदर मोदी जी 24 में प्रधानमंत्री बनेंगे चाहते हैं तो यह पुब्लिक मीटिंग में मज़ाग बनना चाहते हैं तो जब मनपूर नहीं जल रहा है तो तो करें प्रदान मंत्री को ये समझ आनी चाहिए बात समझ आनी चाहिए कि पार्लोमेंट में जो चर्चा हो रही थी उनके बारे में नहीं थी तो मनिपूर के बारे में थी कि अधिन नमस्कार कर बार बार कॉंग्रेस का नाम लिया और यह आरोप लगाया कि नौर्थीश और मणिपूर की सारी अधिया की अभी मैंने बोला ना वही तो जवाब है मुझे प्रदान मंत्री को जवाब देने की जरुद नहीं है मैं सिर्फ यह कह रहा हूं कि एक और अधिया कर दी गई है मनिपूर में है बारत माता की गजा कर दी गई और प्रदान मंत्री लोगसमा में मजाक फको दारे हैं हसरें नारे लगवारें मुझे क्या जवाब देने की जरुद है मिस्टर गांधी यूवाइक्स टेले कुई तो राहूल आपने बोला कि प्रधान मंत्री ने बोला सदन में कि ग्री मंत्री अमिट शाह ने विस्तार से जवाब दे दिया अमेच्छा साब यह कहते हैं कि मनिपूर के cm को हटानी की जरुवत इसलिये नहीं है क्योंकि उन्होंने हमारी पूरी बात सुनी और वो कभी भी कोई हमने ऐसे डीजी पी चेंश किया डीजी पी चेंश कर दिया उन्होंने जो भी प्राशासनिक व्यवस्ताम हम चेंश करना चाहते थे इसलिए मनपेपुर सीम म passage मैं मनिपुर गया मनिपुर सीम ने जो हे मनिपुर में हजारों वेपन्ज हजारों वेपन्स लूटे गए वह मनिपूर सीएम के निचे ही हुआ तो क्या हमेच्छ चाहते थे कि यह जारों वेपन लूटे जाएं जो हिंसा चल रही है कि अमेच्छ चाहते हैं कि यंसा चलती जाहे कि चीफ मिनस्टर उसको रोक नहीं पा रहा है अमिच्छा जी कहरें कि भाई वह हमारी बात मान रहा है तो आप क्या आप चाहते हैं कि मनिपूर जलता जाए यह संव्ध में एक नया ट्रेंड दिखाई दे रहा है कि कई से से अपुजीशन के एंपी यह तो संपेंड हो रहे ए या डिस्क्वालिपाइज हो रहे है यह से से एक से से जबाद ऑप पजीशन के एंपी इस का जो डिस्क प्रिविलेज मोशन या प्रिविलेज्ज रूल record इसको आप लोग कैसे एड्रेस करेंगे आप देखें एंपी इसको निगालें वापिस डालें हमारा काम बढ़ता नहीं है हमारा लक्ष जो मनिपुर में हो रहा है उसको रुखवाने का है जो भी अजार हमारे हातों में है उस हिंसा को रुखवाने के लिए उनका हम प्रयोग करें और करेंगे Mr. Gandhi, you talked about using the army, deploying the army to control violence, you spoke that in parliament, you repeated here, but the BJP has criticized you and even previous Congress government saying that we want to solve the issue through dialogue and they've criticized that in the 60s, in 64, the Meso-National Famine Front was bombed by the Indian Army, by the Indian Air Force, so they said that, you know, they do not believe in… I have never heard, in my entire career, I have never seen, I have never been told, anywhere I have been in India, that if you take this person as a security officer with you, we will put a bullet in his head. I have never heard it. And I heard it twice in Manipur. That means there is no dialogue in Manipur. There is pure violence taking place in Manipur. The first step is to stop the violence, put an end to it. I point out the army, but what I mean is that the Prime Minister has multiple instruments in his hands. He's not using them. It's been burning for four months. He's doing nothing and he's laughing. I'm amazed, I'm amazed people can't see this. That he's sitting in parliament and laughing. Under the army, I'm too. I'm everything. Last question. Last question. Ajayramji, Mohit Dubekh, NewsNation. You've spoken to an German language in Manipur. Jahramji. Rahulji. Are you going to say jayram? You're the author of Me****y Gairam? Or are you doing Jairam? Jai Samir. Jahramji. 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 Raja Jai Siyaram. Jahramji. प्रवार प्रवार